हेलो दोस्तों, class टेंथ और ट्वेल्थ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ cbse बोर्ड के द्वारा प्रैक्टिकल रिगार्डिंग। तो देर न करते हुए चलिए बढ़ते हैं। cbse बोर्ड के प्रैक्टिकल शुरू होने जा रहे हैं फर्स्ट जनवरी 2022, मतलब एक जनवरी से। और हाँ, इसमें तीन सेक्शंस में बात कही गई है, स्टूडेंट्स को क्या करना है, स्कूल को और साथ में रीजनल ऑफिसेज को। तो चलिए देर न करते हुए बढ़ते हैं हम आगे। कुछ काम ऐसे जो स्कूल को प्रैक्टिकल रिगार्डिंग कर रहे हैं, जिनमें से फर्स्ट पॉइंट में कहा गया है कि जो प्रैक्टिकल रिलेटेड सिलेबस है वो पूरा कंप्लीट हो जाए, ऐसा स्कूल इंश्योर हो। वहीं दूसरे पॉइंट में कहा गया है जो भी प्रैक्टिकल होते हैं उनको करते समय जिन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है वो सारी, चाहे लेबोरेटरी रिगार्डिंग इक्विपमेंट कुछ भी हो सकता है, वो सारी चीज़ें कंप्लीट कर रहे हैं। वहीं तीसरा पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसमें बच्चों को बता दिया जाए स्कूल के द्वारा कि कौन सा प्रैक्टिकल कब होना है। वहीं फोर्थ पॉइंट भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जिन बच्चों का नाम एलओसी की लिस्ट में स्पेलिंग मिस्टेक या फिर उनके जो सब्जेक्ट्स मेंशन है वो सारे ठीक हैं या नहीं, बच्चे भी उसको देख लें, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वहीं इसके बाद प्रैक्टिकल की जो आंसर शीट होती है, कुछ रिटन एग्जाम्स होते हैं, कुछ सिर्फ ओरल होते हैं। तो रिटन एग्जाम्स के आंसर शीट स्कूल के पास हों। अगर ऐसा लगता है कि आंसर शीट कम है और स्टूडेंट ज़्यादा हैं तो रीजनल ऑफिस से कांटेक्ट कर उनको मंगा सकते हैं या कोई और भी डाउट उनको क्लियर कर सकते हैं। वहीं सेवन पॉइंट में कहा गया है कि सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट class ट्वेल्थ के लिए, आपके जो प्रैक्टिकल एग्जाम होने जा रहे हैं, इन प्रैक्टिकल्स को लेने के लिए बाहर से एक्सटर्नल एग्जामिनर्स आएंगे और उन्हीं की देखरेख में आपका प्रैक्टिकल एग्जाम होगा। लेकिन class टेंथ के प्रैक्टिकल्स के एग्जाम्स स्कूल के ही टीचर्स लेंगे। वहीं अब स्टूडेंट्स के लिए कुछ काफ़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो कि उनको सुननी चाहिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है बच्चों के लिए। बच्चों को या उनके पेरेंट्स को ये पता होना चाहिए कि स्कूल के द्वारा जो लिस्ट प्रैक्टिकल के बच्चों की है उनमें बच्चे का नाम और उसके सामने सही सब्जेक्ट मेंशन है या नहीं जिसके प्रैक्टिकल होने जा रहे हैं। और वहीं बच्चे को ये भी पता होना चाहिए, साथ में पेरेंट्स को भी, जो प्रैक्टिकल होने हैं उसमें सिलेबस क्या है। एक और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट न्यूज़, ये जो भी प्रैक्टिकल एग्जाम होने जा रहे हैं इनकी डेट जो भी डिसाइड की जाएगी, अगर स्टूडेंट उस एग्जाम में नहीं बैठ पाता है तो उसके पास सेकंड चांस नहीं होगा प्रैक्टिकल को देने का। तो इस बात के लिए क्लियर स्पष्ट रूप से अपने टीचर से कंसर्न कर लें कि कब होने हैं। और वहीं कोई भी क्वेरी है बच्चों के मन में या पेरेंट्स के, तो वो स्कूल से जाकर के संपर्क कर सकते हैं और अपनी क्वेरी या डाउट को क्लियर कर सकते हैं। वहीं कुछ ऐसी बातें हैं जो कि रीजनल ऑफिसेज के लिए हैं, लेकिन स्टूडेंट्स ऑफ स्कूल दोनों को ही जाननी चाहिए। तो बढ़ते हैं। cbse बोर्ड के जो रीजनल ऑफिसेज हैं उनको प्रैक्टिकल रिगार्डिंग जो एग्जामिनेशन होने हैं कुछ निर्देश दिए गए हैं और साथ में कहा गया है कि ये एग्जामिनेशन टाइम से कंडक्ट हो जाएं, कंप्लीट हो जाएं और उनके मार्क्स भी टाइम से अपलोड हो जाएं। वहीं रीजनल ऑफिस के लिए ये भी कहा गया है कि जो एक्सटर्नल एग्जामिनर्स हैं ये टाइम से अपॉइंटेड हो जाएं ताकि प्रैक्टिकल्स को ठीक समय से पूरा किया जा सके।
वहीं इनके लिए एक और बात, cbse बोर्ड के जो रीजनल ऑफिसेज होते हैं यहीं पर प्रैक्टिकल की आंसर शीट पहुंचती हैं प्रैक्टिकल होने के बाद, तो वो भी टाइम से पहुंच जाएं, ये बात भी ज़रूरी है। वहीं बच्चों प्रैक्टिकल के जो एग्जाम्स होते हैं इनमें क्या पूछा जाता है, किस तरीके के एग्जाम्स होते हैं, ऐसी कई सारी वीडियोस आपको इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेंगी, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और वहीं अगर आपको कोई डाउट लगता है, कोई चीज़ पूछनी है, तो आप लोग टेलीग्राम चैनल है NAS career point पर जाकर भी आप वहाँ मुझसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो। कोई भी क्वेरी cbse बोर्ड से रिलेटेड अगर आपको पूछनी है, चाहे वो प्रैक्टिकल हो, एग्जाम्स हो, रिजल्ट हो या कोई भी क्वेरी। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। जय हिंद।